कि स्टाफिस एक्रिया से इनका प्रॉब्लम लगभग 80% तक सॉल्व हो चुका है इस पेसरेंट को बड़ी बड़ी तीन चार प्रॉब्लम थी जैसे कि रेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया लिंग में तनाव की कमी नमस्कार दोस्तों यह जो आप पेसरेंट का स्क्रिंशॉट देख रहे हैं इस पेसरेंट को बेसिकली यौन समस्या है जो की पिछले दो साल से इनको प्रॉब्लम हो रहा है यौन समस्या की इनको लिंग में तनाव की कमी है इनको एक्शन ठीक से नहीं आता है मन का अंदर लिविडो कम है यानि सेक्स के पती जो इच्छा होना चाहिए यह इच्छा काम हो चुका है और यह प्रॉब्लम सेडनली इनका अंदर डेबलब हो अचानक से जस्ट दो साल पहले अचानक से इनका अंदर डेबलब होआ है जिसके लिए यह पेसरेंट बहुत जगा से इलाज भी करा है होमोपैतिक एलोपैतिक युनानी आर्वेधिक हर लेकिन कुछ खास परिणाम इनको नहीं मिल पाया है तो इस पेसरेंट को मैंने आज से दो महना पहले पूरा थोरोली केस्टेकिंग करके मैंने इनको स्टैफिसेग्रिया होमोपैतिक मेडिसन को प्रिसकाइब किया था एलम पोटेंसी में 0x1 0x2 0x3 0x4 तो आज से दो महना पहले हमने इनको स्टैबे सेग्रेप किये थे और आज दो महना जब हो चुका है यह पेसरेंट हमसे फिर मेडिसेन के लिए अगे का ट्रीडमेंट के लिए काॉंसरीलिंग के लिए कांटेक्ट किया है तो यह पेसरेंट अपना प्रॉब् işiain के बारे में किया लिग रहा है अंदर से इच्छा की कमी थी, इसके लवा सीमन जो है इनका बहुत पतला निकलता था, इसके लवा थोड़ी से इनको स्किन की प्रॉब्लेम भी दो साल पहले से ही स्टार्ट हुआ था, थोड़ा सा स्वराटिक टाइप जो स्किन डिजीज होता है, उस तरह का थोड़ा सा इन इवन किन का जो स्किन का प्रॉब्लम था, वहां भी इनको थोड़ी बहुत इंप्रॉब्मेंट आ चुका है, अब ये पेसेंट मेरे पास आने से पहले कुछ मेडिसेंस, वो सेल्फ मेडिकेसन के तौर पर भी इस्तमाल किये थे, लेकिन इनको कुछ खास परिणाम वहां से अब सवाल ये आता है कि स्टैपिसेग्रिया से ही क्यों इनको इतना अच्छा इंप्रॉमेंट हो गया, इतने सारे मेडिसेंस तो ये खुद भी लिये थे, कुछ होमोपति डॉक्टर से भी वो इलाज किये थे, तो वो भी कुछ मेडिसेंस इनको दिये होंगे, तो इन सभी मेडिसेंस से क्यों इनको कुछ फाइदा नहीं हो पाया, जबकि स्टैपिसेग्रिया से इतना अच्छा इंप्रॉमेंट आ गया, तो इसका एंसर बड़ा सिंपल है, इसका एंसर यही है कि रोगी के रोग के नाम पर होमोपैथी में कोई मेडिसेंस नहीं दे जाता है, पेस प्रॉब्लम जिन्देगी में सॉल्ब नहीं हो सकता है, उनका पेसेंट हमेसा एक डॉक्टर से दूसरा डॉक्टर के पास जाता ही रहता है जिन्देगी बार, एक क्लासिकल होमोपैथ को हर एक बार, इचन एवरी टाइम, हर एक नया पेसेंट की अंदर, हर एक नया केस की अंदर उसे अलग तरह सोजना पड़ता है उसको फिर से बीगनिंग से स्टार्ट करना पड़ता है एयसा कभी नहीं होता है कि प्रीविएस पैसरीड को यौरे समस्या थिसको इठीड़ दिया तो अभी जो पैसर अभिए हुआ हुआ है उसको भी यौरस onc вижу 19 सबस्काइब करते हैं अब सवाल है कि इस प्राबलम का प्राबलम सुरू होने का पीछे एक कारण है एक हिस्ट्रिय है एक एलमेंट आफ्टर बोल सकते हैं तो यह प्राबलम जो सुरू हुआ है इनका ये शुरू होने का पीछे एक कारण है और ये कारण भी आज से 2 साल पहले ही हुआ था जब ये problem सुरू हुआ था उस से जस्ट पहले ये problem हो था उसके बाद से इनका अंदर यहां समस्या शुरू हुआ है तो case-ticking के दौराण मैंने इस patient से सवाल किया था कि आपको क्या लगता है कि आपका ये problem सुरू होने का पीचे क्या कारण हो सकता है तो patient न मुझे ये reply किया कि sir हमने हस्तमैतून हो सकता है फ़ड़ा जादा क्या है इसके कारण से हो सकता ये problem आया हुआ है तो जी हाँ हस्तमैतूने cost जरूर है लेकिन क्या इसको भी छोड़कर और कोई कारण है क्या ओर कोई बड़ा cause इसका पीछे चूपकर बैठा हुआ है तो हमें वो कारण भी जानना पड़ेगा प्रेस्टेंट से हम को सवाल करना पड़ेगा कि क्या आपका life में कोई हाथ सा हुआ था कोई ऐसा कोई accident हुआ था तो अगर एक genuine homeopath को patient का problem का सुरू होने का कारण अगर कॉजेशन मिल जाता है तो फिर ये तो सोने पे सुआगा हो गया अगर कॉजेशन अगर कुछ नहीं भी है तो भी कोई बात नहीं कॉजेशन हमेशा हर case तो फिर बहुत बढ़ी बात है गयान समस्या क्या इस से बड़ी बड़ी प्रप्राव्तिक कर सकते है युलबलम कर सकते हैं जिस प्रब्लम को ठीक करने के बारे में युलोपाथित डॉक्टर सूज भी नहीं सकते है तो further patient से बात करने के बाद case में investigation करने के बाद मुझे ये पता चला कि आज से 2 साल पहले patient का बड़े भईया का शादी हुआ था और party के दिन इन्होंने काफी ज़्यादा alcohol consume कर रखा था जिसके कारण से इनका father ने इनको भधी सबा में सब के सामने इनको slap लगा था थपड़ ल उपर लेकिन आखिरकर वो क्या कर सकते पिता जी है वो रिटाइलेट नहीं कर सकते उनका उपर तो घुसा को भी इनको पीना पड़ा और इस patient ने अगला दो दिन के लिए अपने आपको कमरे में बंद कर रखा था क्याद कर रखा था और इसी insult के बारे में सोज रहा था इस है पूरी तरह यो इतना अपिसे कुछ इंड इक शुरू हरा इंका दिमाग को जिलना पड़ा तो इनका दिमागी तौर पर ये प्रोब्लेम इनका अंदर घुल क्या है उप और चलाने वाला हमारा मन होता है हमारा वल्रेन होता है और इसी बरेन से पहरी रोक पीदा हो सकता है यह अलोपाथिक डॉक्टर समझते नहीं है उनको यह मजाग लगता है और उसी बेसिस पे हमने इनको स्टैबेसेग्रेश प्रिसकाइब किया हुआ है और इनका प्रॉब्लम स्टैबेसेग्रेश 80% तक सॉल्व हो गया है और आफ्टर टू मन्त मैंने इनको स्टैब पॉवड़ दो स्टैबेसेग्रेश 10 शीला और आफ्याट कि ए्वड़ प्रॉड़ दोस्टैबेसे अप्रॉड़ी कि प्रॉड़ी कि वन्त मैंने इनको स्टैबेसेग्रेश धूलो